तो है गाइज वेल्कम बैक तुमार यूटूब चैनल तो एक और नया ब्लॉग में आप लोगा स्वागत है तो जैसा की गाइज में जा और यहां पर सर भी है तो सर यहां पर कितना बड़ा यग होने वाला है यह भारत के हिंदुस्तान के इतिहात में पहली बार एक साथ इतने बड़े संतों का आयोजन हो रहा है जो संत समागम के नाम से जाना जाता है और महर्शी विश्वमेत्र के तपभूमी बकसर में मर्यादा पुरसुत्र स्रीर नाम चंदेजी का यान असली है और उसी जगाप हो रहा है क्योंकि इस जग का मुख है उजनकरता के मंत्री असोनी कुमार चोब्य है जो बकसर के सांसद है उनके नित्यूट में हो रहा है बता दे कि 10 लाख लोग एक साथ बैटकर जग का अनंद उठा सकते हैं भक्तिमाय ह और तमाम तरह के त्यारी जो आप देख रहा है यहां से नहीं बिदेशों सो यहां पर जो कंपनी आई है बिदेश के लोग यहां आए हुए है बिदेश के सारे बिदी बेवस्था लगाए गया है कलकता पंजाब दिल्ली हरियाणा से कई जगों के कई राज्यों के लोग और यहां पर एक-एक 700-पीट का है तो यहां पर यहां पर बन रहा है यहां पर बन चुका है और दस हजार लोग बैट सकते इसमें तो और भी आगे चलते हैं आपको और चीज दिखाते हैं तो यहां पर कुछ हमारे भाईया लोग कहां से आये पुछते हैं भाईया कहां से आप लोग आए हैं यहां पर भाईया देख सकते हैं और आप लोग भाईया लोग आया यहां पर काम करने के लिए बहुत अलग अलग जगह से आये और फिलाल तो बहुत जोडों-शोडों से काम चल रहे यहां पर अधर तक टेंट लग चुका है उधर भी सारा अभी टेंट यह बन भी रहा है बहुत काम चल रहा है जो रोस रोस है तो जो मैं ड्रोन से आपको वीडियो दिखा रहा था जो दिये का यहां पर जो की है यहां पर उसके बाद ट्रोन तो सांब को दिखने मज आएगा जाएगा पूरा बन जाएगा झाल झाल तो फिलाल गाइस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं आपने देखा बहुत जोरो सोरो से काम चल रहा है और साथ तारीकों यहां पर सारा कारिकरम होने वाला है क्या सर बिल्कुल आप जो तस्वीर देख रहे हो तस्वीर के माध्यम से आपको देखने को मिल चुका होगा कि चारोस जो संतों में सरसेठ है सभी संत महा पुरुस आ रहा है और सबसे बड़ी बात है कि सरसंचालक मोहन भागवत जी का वियागमन हो रहा है और आए दर्सन किजिए और बिहार नहीं पुरे देश में बगसर का नाम को चानेंगे जाहिन जय भारत तो लाइक शेर तो वी झाल